एक्षिन के ऊपर एक्षिन बनाने का फैसला कर दिया है शारू खान ने और संदीब रेडी वंगा के साथ शारू खान की मुलाकाते होना शिरू हो गई है संदीब रेडी वंगा केते हैं कि हर एरो के लिए मैंने एक अलग स्क्रिप्ट को त्यार करके रखा है और शारू खान तो बॉलिवुड के बादशाह है उनके साथ तो बहुत कुछ बनेगा इस बार हम एक नई प्लानिंग बना रहे हैं एक नई स्क्रिप्ट के उपर काम कर रहे हैं एक नया वाइलेंस आपको देखने को मिलेगा एनिमल तो सरफ एक ट्रिलर था असली कारनी तो शारू खान के साथ आईगी जो के बॉक्स आफिस पर रोल करेगी जिया दोस्तों शारू खान उस संदीप रेडि वांगा की मुलाकाते हो रही है और अगर मीडिया नियूस की बातों को माने तो शारू खान अब संदीप रेडि वांगा के साथ भी काम करने के लिए काफी ज़दा एक्साइटेड है क्योंके एनिमल मुवी की सक्सेस के जाले हैं उसी के साथ सूरज बरजातिया की भी बाते हो रही है और यहां पर राजा मुली के साथ भी शारू खान की काफी ज़दा काफी ज़दा चीजें हाईलाइट हो रही है यश और शारू खान का भी एक साथ आना अब संबब हो सकता है क्योंके काफी ज़दा बड़े एग्रिसिव है लेकिन संदीब रेडी वांगा जो है वो बहुत बड़ी डारेक्टर है उन्होंने जो वाइलेंस एनिमल मुवी में दिखाया है उसके बाद हर किसी की यही ख्वाइश है के शारुखान के साथ भी उनके एक मुवी आनी चाहिए क्योंकि शारुखान बहुती बड़िया डारेक्टर हैं दोनों की काफी अच्छी दोस्ती है और अगर ये पार्टनर्शिप हो जाती है तो बहुत बड़ा बवंडर आ सकता है इस विशे पर आपका क्या कहना है और आप शारुखान के साथ संदीब रेडी काम करते हैं तो इस पर आपका क्या रियक्शन है कितनी बड़ी कमाई शारुखान संदीब रेडी वांगा की मूवी से कर सकते हैं कमेंट बोक्स में लाजबी बताना अगर आप शारुखान के सचे फ्रेंड हो तो सबस्काइब कर लो हमारे चैनल एफ एफ यू को ताके हम और आप हमेशा कनेक्ट रहें और आने वाली श सबस्काइब कर लीजिए मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जैसी आराम